हेलो स्टूडेंट, अपन ने पिछली दोनों क्लास में देख लिया था एसिडिफायर और एंटा एसिड। एसिडिफायर और एंटा एसिड दोनों देख लिया था। अब अब यहाँ पर अपन देखते हैं cathartics. क्या देखते हैं? Cathartics.
अगर आपको और वीडियोस देखने हैं तो प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो टेलीग्राम की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। तो स्टार्ट करें आज का टॉपिक।
तो cathartics की सिंपल सी डेफिनेशन है, डेफिनेशन आपको शो हो रखी है। Cathartics are drugs use to relieve constipation. जो कॉन्स्टिपेशन में रिलीफ दिलाते हैं वो क्या होते हैं? Cathartics. By defecation of stool from the bowel. Defecation का मीन होता है मलत्याग। Of stool from the bowel, stool mean faeces. किसके द्वारा? Defecation of stool from the bowel. Bowel part अपने कौन से पार्ट हो गए? पूरे डाइजेस्टिव पार्ट बाउल पार्ट है। इंटेस्टाइन हो गया, large intestine, small intestine, rectum. Okay, तो defecation of stool from the bowel, bowel part के द्वारा स्टूल का डिफेक्शन। ओके, बाउल पार्ट के द्वारा स्टूल का मलत्याग। ओके, या which are use to clean bowel, जो बाउल पार्ट को पूरे क्लीन करते वो क्या होते हैं? Cathartics. तो cathartics की सिंपल सी डेफिनेशन है जो कॉन्स्टिपेशन में रिलीफ दिलाते हैं। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब कॉन्स्टिपेशन क्या होता है? कॉन्स्टिपेशन का मीन क्या होता है? Difficult evacuation of the faeces, या इसको इजी भाषा में बोल सकते हैं अपन difficult defecation of the faeces. Faeces का डिफिकल्ट डिफेक्शन हो रहा है। ओके, यानी फीकस पार्ट का डिफिकल्ट डिफेक्शन हो रहा है या स्टूल पार्ट का डिफिकल्ट डिफेक्शन हो रहा है। ओके, अब cathartics का टाइप देखते हैं अपन। कितने टाइप होते हैं cathartics के? टू टाइप्स होते हैं, लेक्सेटिव और परगेटिव। क्या होते हैं? लेक्सेटिव और परगेटिव। अब क्या क्या होते हैं लेक्सेटिव और परगेटिव? लेक्सेटिव को अपन बोल सकते हैं, क्या क्या बोल सकते हैं अपन लेक्सेटिव को? क्या बोल सकते हैं अपन लेक्सेटिव को? माइल्ड cathartic या माइल्ड परगेटिव। क्या बोल सकते हैं अपन? माइल्ड cathartic या माइल्ड परगेटिव। ओके, माइल्ड का मतलब होता है कम, कम प्रभावशाली। ओके, माइल्ड cathartic या माइल्ड परगेटिव। ओके, अब एग्जेटिव क्या होते हैं? इंक्रीज इंटेस्टाइनल मूवमेंट, जो इंटेस्टाइनल मूवमेंट को इंक्रीज करते हैं। इंटेस्टाइनल का मूवमेंट क्या क्या बढ़ाते हैं? जो इंटेस्टाइनल का मूवमेंट बढ़ाते हैं वो क्या होते हैं? लेक्सेटिव। मेक स्टूल सॉफ्टनर, और स्टूल पार्ट या फीकस पार्ट को क्या बनाते हैं? सॉफ्ट बनाते हैं, वो क्या होते हैं? लेक्सेटिव होते हैं। अब लेक्सेटिव का prolong use of laxative may cause habit और डिपेंडेंस। लेक्सेटिव को यदि अपन प्रोलोंग लंबे टाइम तक यूज करें तो ये क्या बन सकती है? अपनी हैबिट या डिपेंडेंस भी हो सकती है। ओके, ओके सर, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। परगेटिव, अब परगेटिव को अपन बोल सकते हैं स्ट्रॉन्ग cathartic या परगेटिव, स्ट्रॉन्ग cathartic या स्ट्रॉन्ग परगेटिव। ओके, अब परगेटिव क्या होते हैं देख लेते हैं। ये होते हैं स्ट्रॉन्गर एक्शन, इनका क्या होता है, एक्शन क्या होता है, ये इनका फास्ट एक्शन होता है। ओके, ये इनका स्ट्रॉन्ग एक्शन होता है। और resulting in more fluid evacuation, ये क्या होते हैं, मोर फ्लूइड, इसमें क्या होता है, ज़्यादा फ्लूइड का इवैक्यूएशन होता है। ठीक है, अब cathartics के एग्जाम्पल देख लेते हैं अपन। एग्जाम्पल आपको शो रखे हैं क्या क्या है। एग्जाम्पल है magnesium sulphate है, sodium orthophosphate है और kaolin और bentonite है। वैसे pharmacy के सिलेबस में गलत दे रखा है, kaolin और bentonite एब्जॉर्बेंट या प्रोटेक्टिव में आते हैं, तो अपन यहाँ, यहाँ पर इनको cathartics में नहीं पढ़ सकते, pharmacy के सिलेबस में गलत दे रखा है ये चीज़। तो इनके दो एग्जाम्पल है, magnesium sulphate और sodium orthophosphate. ठीक है, तो आगे देखते हैं। आगे बता रखा आपको कोज ऑफ कॉन्स्टिपेशन, कॉन्स्टिपेशन किस कारण से हो सकता है। ओके, कॉन्स्टिपेशन किस कारण से होता है, चेंज ऑफ इन्वायरमेंट, यदि इन्वायरमेंट चेंज हो गया, इमोशनल टेंशन, यदि अपने को कोई इमोशनल टेंशन है, इम्प्रॉपर डाइट, अपन टाइम पर खाना नहीं खा रहे या कुछ गलत खा रहे हैं। ओके, इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइनल स्पाज्म या इंटेस्टाइनल एटोनी, इंटेस्टाइनल एटोनी का मीन क्या होता है, lack of, lack of muscle tension. क्या होता है, लैक ऑफ मसल टेंशन, यानी मसल टेंशन या मसल का तनाव ज़्यादा हो गया, इसको क्या बोलते हैं, intestinal atony. Okay, side effect of drug, ये भी एक रीजन हो सकता है। क्या हो सकता है, साइड इफेक्ट ऑफ ड्रग, यदि ड्रग का कोई साइड इफेक्ट हो गया। ओके, तो क्या क्या कॉन्स्टिपेशन के कोज है, क्या क्या कोज है, इन्वायरमेंट का चेंज होना, इमोशनल टेंशन है, इम्प्रॉपर डाइट है, इंटेस्टाइनल एटोनी है और side effect of drug, drug के साइड इफेक्ट है। ठीक है सर, अब आगे बढ़ते हैं यूज ऑफ cathartics. cathartics के क्या यूज है, तो अपन cathartics के यूज ले, देख लेते हैं। यहाँ एंटा एसिडेंट लग्जेटिव में इनका यूज है। Okay sir, alkaline mouth wash में इनका यूज है, फूड या ड्रग पॉइजनिंग में इनका यूज है, टू रिलीव कॉन्स्टिपेशन, कॉन्स्टिपेशन में रिलीव दिलाते हैं, to bed ridden patient, bed ridden का मीन होता है जो बेड, जो पेशेंट बेड पर ही रहते हैं परमानेंट, ओके, जो चल फिर नहीं सकते, उनके लिए भी क्या यूज कर, क्या यूज कर सकते हैं अपन, cathartics यूज करते हैं। ओके, और इन एंडोस्कोपिक प्रोसीजर, यदि अपने को कोई एंडोस्कोपिक प्रोसीजर देखना है तो इनके लिए भी अपन को क्या यूज करते हैं, cathartics यूज करते हैं। तो cathartics के यूज आपको समझ में आ गए।
एंटा एसिड एंड लेक्सेटिव में, एल्केलाइन माउथ वॉश में, फूड एंड ड्रग पॉइजनिंग में, टू रिलीव कॉन्स्टिपेशन में, एंड इन बेड रिडन पेशेंट में और एंडोस्कोपिक प्रोसीजर में। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ cathartics. Cathartics का क्लासिफिकेशन देख लेते हैं अपन एक बार। तो cathartics के क्लासिफिकेशन में दो पार्ट में बांटा गया इसको, क्या क्या कौन कौन से पार्ट में बांटा गया, एक तो माइल्ड लेक्सेटिव और एक परगेटिव। लेक्सेटिव क्या बोल सकते हैं अपन, माइल्ड परगेटिव, माइल्ड परगेटिव। इसमें तीन फॉर्म होती है इसकी, कितनी फॉर्म होती है, तीन फॉर्म होती है इसकी। कौन कौन सी होती है, bulk forming laxative, osmotic laxative और स्टूल सॉफ्टनर। कौन कौन सी फॉर्म होती है, bulk forming, forming laxative, osmotic laxative और स्टूल सॉफ्टनर। ठीक है, तो इनको देखते हैं क्या होती है ये। और पहले इनका सेकंड पार्ट देख लेते हैं, कौन सा पार्ट है, परगेटिव। सब, सबसे पहले बता दें मैं लेक्सेटिव और फिर आएगा परगेटिव। तो परगेटिव में, परगेटिव को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, इरिटेंट परगेटिव और ऑस्मोटिक परगेटिव या सेलाइन परगेटिव। ठीक है, तो अपन फर्स्ट पार्ट देखते हैं माइल्ड परगेटिव। माइल्ड परगेटिव क्या होते हैं, माइल्ड परगेटिव आपको शो हो रहा है। माइल्ड परगेटिव को और क्या कह सकते हैं अपन, लेक्सेटिव। अब ये क्या होते हैं, are those which promote defecation causing minimum adverse effect. ये न्यूनतम प्रतिकूल प्रभाव के कारण इनका प्रमोट क्या होता है, इनका डिफेक्शन क्या होता है, प्रमोट होता है। या इनको ऐसे कह सकते हैं अपन, ये इजीली भाषा में ये जो कॉन्स्टिपेशन में रिलीफ दिलाते हैं। ओके, इस इनका फर्स्ट पार्ट है बल्क फॉर्मिंग लेक्सेटिव। कौन सा पार्ट था इनका first part, bulk forming laxative. Bulk forming laxative क्या होते हैं एक बार देख लेते हैं। Bulk forming laxative promote evacuation by increasing the stool bulk volume and water contents. इनका इनका इवैक्यूएशन क्या होगा, प्रमोट होगा किसके द्वारा, इंक्रीजिंग द स्टूल बल्क, जो स्टूल पार्ट क्या हो जाएगा, बल्क हो जाएगा, एंड वाटर कंटेंट्स, और इसमें क्या होगा, वाटर कंटेंट्स। इसके एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल देख लेते हैं एक बार। Methyl cellulose, methyl cellulose, sodium carbo, sodium carboxy methyl cellulose और ये ईशाप गुला, ईशाप गुला, ओके, या ईशाप गोल। ऑस्मोटिक लेक्सेटिव में क्या होते हैं, ऑस्मोटिक लेक्सेटिव का एग्जाम्पल है, क्या क्या होते हैं, लैक्टुलोज और ग्लिसरीन सपोजिटरीज। क्या क्या होते हैं, लैक्टुलोज और ग्लिसरीन सपोजिटरीज। अब थर्ड पार्ट कौन सा है इनका, स्टूल शॉर्पनर। कौन सा है इनका थर्ड पार्ट, स्टूल शॉर्पनर। एक बार स्टूल शॉर्पनर, ओके।
स्टूल शॉर्पनर देख लेते हैं अपन। स्टूल शॉर्पनर क्या होते हैं? Which lubricant and softener the stool. ये स्टूल पार्ट को या फिकस पार्ट को क्या करेंगे? ल्यूब्रिकेट करेंगे। ओके, या इनको सॉफ्ट बनाएंगे। वो क्या होते हैं? स्टूल शॉर्पनर। इनमें कौन कौन से एग्जाम्पल होते हैं? मिनरल ऑयल्स होते हैं, लिक्विड पैराफिन होती है और ग्लिसरीन होते हैं। कौन कौन से एग्जाम्पल होते हैं? मिनरल ऑयल्स होते हैं, लिक्विड पैराफिन होती है और ग्लिसरीन होता है। ठीक है, स्टूल शॉर्पनर। अब स्ट्रॉन्ग परगेटिव देख लेते हैं क्या क्या होते हैं, या परगेटिव देख लेते हैं क्या होते हैं। Cause complete evacuation of the bowel and become inactive. ये क्या करेंगे? बाउल का कंप्लीट इवैक्यूएशन करेंगे। बाउल पार्ट यानी अपने इंटेस्टाइन हो गया, पूरा स्टोमक हो गया, पूरा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट हो गया, तो उस बाउल पार्ट का कंप्लीट क्या करेंगे? इवैक्यूएशन या मूल्यांकन करेंगे। ओके, और क्या हो जाएंगे? इनएक्टिव हो जाएंगे। ठीक है, इसका फर्स्ट पार्ट कौन सा था? स्टिमुलेंट परगेटिव या इरिटेंट परगेटिव, जिसका एग्जाम्पल है, जिसका एग्जाम्पल क्या है? सीना, कैस्टर ऑयल और फिनोप्थेलिन। क्या है? सीना, कैस्टर ऑयल और फिनोप्थेलिन। ठीक है, अब इसका सेकंड पार्ट देख लेते हैं, ओस्मोटिक या सेलाइन परगेटिव, जिसको डिवाइड किया गया फोर पार्ट्स के अंदर। कौन सा part? Osmotic part, osmotic part. Okay, जिसको फोर पार्ट में डिवाइड किया गया है। कौन कौन सा? मैग्नीशियम कंटेनिंग प्रोडक्ट, कौन कौन से? Magnesium containing product, sodium phosphate, sodium biphosphate और पोटेशियम सोडियम टार्ट्रेट। तो आपको ये पार्ट्स ध्यान रखें, कौन कौन से? Magnesium containing product, sodium phosphate, sodium biphosphate और पोटेशियम सोडियम टार्ट्रेट। ठीक है, ये हो गया। तो अपन इसके एग्जाम्पल में स्टार्ट में अपन ने देखा था, मैंने चार एग्जाम्पल बताए थे, magnesium sulphate, bentonite, cathartics, sorry kaolin, और एक एग्जाम्पल क्या बताया था मैंने आपको। ओके, तो अब अपन यहाँ से देख लेते हैं magnesium sulphate. कौन सा एग्जाम्पल देख लेते हैं फर्स्ट अपन, magnesium sulphate. ये आपको ऊपर वाला समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। इसके चार एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए, magnesium sulphate, sodium orthophosphate, bentonite और kaolin, जिसमें bentonite और kaolin आपके सिलेबस में नहीं है, ये गलत दे रखा है यहाँ पर। तो यहाँ पर दो एग्जाम्पल देखेंगे, magnesium sulphate, क्या देखेंगे अपन? magnesium sulphate देख लेते हैं एक बार। magnesium sulphate का ये फॉर्मूला होता है, हेप्टाहाइड्रेटेड फॉर्मूला है। क्या है? हेप्टाहाइड्रेटेड फॉर्मूला है। क्या है? हेप्टाहाइड्रेटेड फॉर्मूला है। ओके, हेप्टाहाइड्रेटेड फॉर्मूला एक बार अपन देख लेते हैं यहाँ से क्या होता है हेप्टाहाइड्रेटेड फॉर्मूला।
Okay, magnesium sulphate dot seven H two, ये क्या है? हेप्टाहाइड्रेटेड फॉर्मूला। इसका मोलिकुलर वेट कितना होता है? मोलिकुलर वेट है 246.5 ग्राम पर मोल, 246.5 ग्राम पर मोल। इसका क्या है? मोलिकुलर वेट है। सिनोनिम क्या है? एप्सम साल्ट। क्या है? इप्सम साल्ट। क्या है इसका? इप्सम साल्ट। इसकी प्रिपरेशन देख लेते हैं अपन। magnesium sulphate किससे बनेगा? Magnesium carbonate plus H two O. किससे बनेगा? Magnesium carbonate plus H two O को मिक्स कराने पर क्या बनेगा? मैग्नीशियम का सल्फेट बनेगा। ओके, मैग्नीशियम कार्बोनेट और वाटर को मिक्स कराने पर क्या बनेगा? magnesium sulphate बनेगा और H two O plus C O two remove हो जाएंगे। सी ओ टू क्या हो जाएगी? रिमूव हो जाएगी। ठीक है। सेकंड, मैग्नीशियम के ऑक्साइड प्लस सल्फ्यूरिक एसिड से, किससे? मैग्नीशियम के ऑक्साइड प्लस सल्फ्यूरिक एसिड से क्या बनेगा? magnesium sulphate बनेगा और एच टू ओ अलग हो जाएगा। ठीक है। कौन कौन सी प्रिपरेशन? एक तो magnesium carbonate plus H two O से क्या बनेगा? Magnesium sulphate plus H two O plus C O two remove हो जाएगा। और सेकंड रिएक्शन क्या थी? मैग्नीशियम का ऑक्साइड प्लस सल्फ्यूरिक एसिड से क्या बनेगा? Magnesium sulphate plus H two O अलग हो जाएगा। ठीक है। थर्ड रिएक्शन है इसकी मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड से, किससे है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड से। थर्ड रिएक्शन किससे है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड से। एक बार देख लेते हैं। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड प्लस इसमें क्या यूज करेंगे हम? सल्फर डाइऑक्साइड। क्या क्या यूज करेंगे अपन? सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। इन तीनों को मिक्स करने पर क्या बनेगा? मैग्नीशियम का सल्फेट बनेगा और एच टू ओ रिमूव हो जाएगा। ठीक है। Magnesium hydroxide plus sulphur dioxide plus oxygen को मिक्स करने पर क्या बनता है? मैग्नीशियम का सल्फेट बनता है। ओके, अब इसकी प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। magnesium sulphate की प्रॉपर्टीज क्या होती है? It occurs small colourless odourless. क्या होती है? स्मॉल होता है, कलरलेस होता है, ओडरलेस होता है, मतलब बिना गंध वाला। क्रिस्टल और वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर क्या होते हैं? वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर होते हैं। और, और क्या प्रॉपर्टीज है इनकी? It is freely soluble in water. ये क्या होते हैं? वाटर में फ्रीली सोल्यूबल होते हैं। And very soluble in boiling water. Boiling water में क्या होते हैं? वेरी सोल्यूबल होते हैं। And slightly soluble in alcohol. और अल्कोहल में क्या होते हैं? स्लाइटली सोल्यूबल होते हैं। And slowly soluble in glycerine. और ग्लिसरीन में क्या होते हैं? स्लोली सोल्यूबल, सोल्यूबल होते हैं। क्या बोला मैंने? ये वाटर में फ्रीली सोल्यूबल होते हैं और बहुत ज़्यादा सोल्यूबल होते हैं बॉइलिंग वाटर में, and slightly soluble in alcohol में, and slowly soluble in glycerine. Okay, अब आगे इनका स्टोरेज देखते हैं। Store in tightly close container, ठीक है, आपको पता है। अब यूजेज देखते हैं magnesium sulphate के क्या यूज है। ओके, magnesium sulphate के बाद यूज देख लेते हैं अपन। It is use as oral saline cathartics. किस में यूज होगा इसका? सैलाइन cathartics में इसका यूज होगा। ठीक है। It is also use as orally and antidote. Antidote आपको पता है क्या होते हैं? जो पॉइजन को जो पॉइजन को क्या करते हैं, हटाते हैं, जो पॉइजन को क्या करते हैं, हटाते हैं, विषधर या जो विष को हरने वाले, ओके, पॉइजन को हटाते हैं, ओके, या पॉइजन को इनएक्टिव करने वाले, ठीक है, एंटीडोट। जैसे इनका एग्जांपल बेरियम या बार्बिट्रेट पॉइजनिंग होगी, क्या होगी, बार्बिट्यूरेट पॉइजनिंग, ओके, क्या एग्जांपल इसका, बार्बिट्यूरेट पॉइजनिंग, ठीक है, ठीक है सर, आगे देखते हैं। और इनका यूज क्या क्या हो सकता है, it is act as saline laxative, किसमें यूज होगा इसका, सेलाइन लेक्सेटिव इसका यूज हो सकता है, ठीक है। Use as treatment of magnesium deficiency, किसमें यूज हो सकता है इसका, मैग्नीशियम डेफिशिएंसी हो गई या हाइपर टेंशन, ओके, या हाइपर टेंशन हो गई, ओके, ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो गया, ओके। अब क्या देखते हैं, दूसरा एग्जाम्पल कौन सा था, दूसरा एग्जाम्पल था sodium orthophosphate. क्या था, sodium orthophosphate. Sodium orthophosphate का फॉर्मूला आपको दिख रहा है N A two H P O four dot twelve H two O. क्या दिख रहा है, N A two H P O four dot twelve H two O. इसका मोलिकुलर वेट कितना होता है, कितना होता है, three hundred fifty eight point one four gram per mole. Three hundred fifty eight point one four gram per mole इसका क्या होता है, मोलिकुलर वेट होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसका सिनोनिम, इसका सिनोनिम किस नाम से जानते हैं अपन, किस नाम से जानते हैं, डाइसोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट। किससे, डाइसोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट के नाम से इसको जानते हैं। ओके, sodium orthophosphate को डाइसोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट के नाम से भी जानते हैं। अब इसकी प्रिपरेशन देख लेते हैं अपन। ओके, देखते हैं प्रिपरेशन में क्या दे रखा है। प्रिपरेशन में दे रखा है phosphoric acid plus sodium carbonate को मिक्स करने पर क्या बनता है, sodium orthophosphate बनता है। ओके, क्या बनता है, phosphoric acid plus sodium carbonate को मिक्स करने पर क्या बनता है, sodium orthophosphate बनता है, प्लस एच टू ओ और सी ओ टू रिमूव हो जाती है। ठीक है, फर्स्ट रिएक्शन तो इसकी ये हो गई। सेकंड प्रिपरेशन एक बार देख लेते हैं। Phosphoric acid plus sodium hydroxide, अब की बार सोडियम कार्बोनेट की जगह क्या लिया अपन, अपन ने, सोडियम का हाइड्रोक्साइड, तो क्या बना, sodium orthophosphate. ठीक है, दो रिएक्शन होगी इसकी। फॉस्फोरिक एसिड से एसिड से बना रहे हैं अपन, phosphoric acid plus sodium carbonate को मिक्स करने पर क्या बनेगा, sodium orthophosphate बनेगा। और phosphoric acid plus sodium hydroxide को मिक्स करने पर क्या बनेगा, अपन अपने पास sodium orthophosphate बनेगा। ठीक है, अब इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज देख लेते हैं अपन। फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती है इसकी, फिजिकल प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। ये क्या होता है, ड्राई पाउडर होता है। क्या होता है, dry powder. Pellets large crystal, इसके क्रिस्टल क्या होते हैं, लार्ज होते हैं। वेट सॉलिड, ओके, ये क्या होता है, वेट सॉलिड होता है, कलरलेस होता है, ओडरलेस होता है और it is soluble in water and also soluble in alcohol. ये क्या होगा, वाटर में सोल्यूबल होगा और एल्कोहल, एल्कोहल में भी क्या होगा, सोल्यूबल होगा। ठीक है, अब इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज क्या है, केमिकल प्रॉपर्टीज में बॉइलिंग पॉइंट कितना है, सौ डिग्री सेंटीग्रेड है, और मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा है इसका कितना है, पंद्रह सौ तिरासी डिग्री सेंटीग्रेड है। ओके, sodium orthophosphate का स्टोरेज आपको पता है, store in tightly close container. अब इसके यूजेज देख रहे थे अपन, यूजेज क्या क्या है sodium orthophosphate के। इजी है usage, it is use as saline laxative. किसमें यूज होगा इसका, सेलाइन लैक्सेटिव में यूज होगा इसका। It is use in preparation of standard buffer solution, standard buffer solution बनाने में भी इसका यूज होगा sodium orthophosphate का। In food industry it is use to adjust pH, और इसका क्या यूज होगा, फूड इंडस्ट्री में पीएच को एडजस्ट करने में भी यूज होता है किसका, sodium orthophosphate का। Use as treatment of constipation, और किसी में यूज होता है इसका, कॉन्स्टिपेशन के ट्रीटमेंट में भी यूज होता है किसका, sodium orthophosphate का। तो यूजेज इजी है इसके, क्या क्या दे रखा है, it is use as saline laxative, it is use in preparation of standard buffer solution, standard buffer solution preparation में भी इसका यूज होता है, फूड इंडस्ट्री में पीएच मेंटेन के लिए और कॉन्स्टिपेशन के ट्रीटमेंट के लिए। ठीक है, तो ये आज का टॉपिक हो गया अपना cathartics. क्या होगा, cathartics कंप्लीट हो गया।